नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti PCS की धरोहर उत्तर प्रदेश श्रृंखला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि श्रृंखला के अंतर्गत हम उत्तर प्रदेश की धरोहरों को कवर करते हैं। ऐसी ही एक इमारत आज आपके सामने लेके हम उपस्थित हैं। आज हम बात करेंगे chhatar manzil की। chhatar manzil ऐतिहासिक स्थलों के बीच अगर हम बात करें तो एक ऐसा वास्तुकला का उदाहरण प्रस्तुत करता है जिसके सांस्कृतिक महत्व से कोई ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो मंत्रमुग्ध न हो। lucknow के जीवंत विरासत को पोषित करने वाला ये एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। आज chhatar manzil जो lucknow में स्थित है, इसकी चर्चा लेके हम आपके सामने उपस्थित हैं। कुछ ऐसे तथ्य जो परीक्षा के लिहाज से आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। शुरू करते हैं आज का सफर। chhatar manzil को हम कवर करेंगे किन बिंदुओं के अंतर्गत। सबसे पहले उन बिंदुओं को देखें तो भौगोलिक स्थिति महत्वपूर्ण हिस्सा है, सबसे पहले उसको देखेंगे। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या है उसको देखेंगे, क्या विशेषताएं हैं और क्या कुछ ऐसे तथ्य हैं जो परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। अंत में हमारी परिपाटी अभ्यास प्रश्न की है, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। बात भौगोलिक स्थिति की अगर करें तो जैसा कि आप जानते हैं, lucknow की चर्चा हुई तो उत्तर प्रदेश की राजधानी lucknow में गोमती नदी के तट पर इसकी अवस्थिति है। जो उत्तर प्रदेश से बाहर के छात्र हैं उनके लिए ये बताना आवश्यक है। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की अगर बात की जाए तो chhatar manzil जो lucknow के गौरवशाली अतीत का प्रतीक है, इसको Umbrella Palace या chhatar manzil के नाम से भी जाना जाता है। कुछ लोग इससे पहले इसका एक अन्य नाम भी बताते हैं, ये कहते हैं कि कोठी फरहत बख्श और chhatar manzil एक ही इमारत थी। हालांकि कुछ इतिहासकार इसको अलग अलग इमारत मानते हैं, ये मानते हैं कि उसी जगह पर बगल में इस chhatar manzil का निर्माण कराया गया था इस कोठी परिसर के अंतर्गत ही। फरहत बख्श और chhatar manzil अलग हैं कि एक हैं, यह एक पृथक मामला है, लेकिन हम बात chhatar manzil के ऊपर करेंगे। बात अगर इसके थोड़े पहले से चलें, शुरुआत से चलें, तो एक फ्रेंच आर्मी ऑफिसर थे जिनका नाम था मेजर जनरल क्लाउड मार्टिन। ये क्लाउड मार्टिन का निवास हुआ करता था, अर्थात एक यूरोपीय फ्रेंच व्यक्ति का निवास होता था। और 1781 से लेकर 1800 तक अगर बात करें, जब तक इनकी मृत्यु नहीं हो गई तब तक ये इसी निवास में रहते भी थे। बाद में इनकी मृत्यु के बाद एक स्पेनिश व्यक्ति थे जिनका नाम जोसेफ क्यूरोज था, वो तकरीबन चालीस हजार रुपए में इस कोठी को खरीद लेते हैं। तात्कालिक समय में चालीस हजार रुपए का आकलन आप लगा सकते हैं उस समय इसकी वैल्यू क्या थी। खैर, उस समय 1800 ईस्वी में मुद्रास्फीति के हिसाब से आप गणना कर सकते हैं तो चालीस हजार रुपए में अर्थात एक बहुमूल्य कोठी को खरीदते हैं एक स्पेनिश व्यक्ति जोसेफ साहब। अब बात करें कि नवाब, जो Awadh के नवाब थे सादत अली खान, उन्होंने जब इस कोठी को देखा तो उनकी नजर इस पर पड़ी, वो इसको पाना चाहते थे। उन्होंने फिर उनसे किसी भी प्रकार से इस कोठी को अपने अंतर्गत लिया, उनसे खरीद लिया और यहां पर आने के बाद, इस कोठी में आने के पश्चात नवाब पहले बीमार रहते थे और उनकी बीमारी यहाँ पर आने के बाद ठीक हो गई। तो नवाब को ऐसा लगा कि उनके लिए ये कोठी बहुत सही है, यहाँ पर आदमी आरोग्य को प्राप्त हो रहा है, निरोग हो रहा है। तो ऐसी दशा में उनकी खुशी काफी बढ़ी और उसी खुशी का परिणाम था कि इसका नाम उन्होंने कोठी फरहत बख्श रख दिया। इसके बाद यह क्रम आगे बढ़ता है और 1814 में जब नवाब की मृत्यु हो जाती है तो उनकी अगली पीढ़ी, उनके पुत्र जो लोग थे, उनके बेटे इसको और भव्य बनाने का काम शुरू कर देते हैं। तो ये कुछ क्रम चलता है। अब अगर देखें इसके निर्माण की बात करें तो नवाब सादत अली खान ने इसी कोठी के बगल में, एक जो इतिहासकारों का मान्य मत है उसके अनुसार इस कोठी के बगल में जो chhatar manzil, जो मुख्य बिल्डिंग है जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसका निर्माण इन्होंने शुरू किया। सत्रह से 1814 के बीच इनकी मां थी छतर कुंवर, उनका नाम था, और अपनी माताजी के नाम पर ही इसका नाम उन्होंने chhatar manzil रख दिया। 1827 से अगर 37 के बीच बात करें तो गाजीउद्दीन हैदर इनके जो बेटे थे उन्होंने इसको और साज सज्जा का काम किया, इसको विस्तार दिया। कहीं कहीं ये कहा जाता है कि इन्होंने ही उसका निर्माण किया, क्योंकि इन्होंने साज सज्जा और निर्माण का कार्य इतना अधिक कराया इसलिए इनको भी श्रेय देते हैं। इन इस पर अगर आप देखेंगे तो छत फर्श वाली इमारत जो इस पर इंडो इटालवी वास्तुकला का प्रभाव है, यूरोपीय वास्तुकला का भी प्रभाव है और मुगल वास्तुकला का भी प्रभाव है, ये दोनों ही प्रभाव इस बिल्डिंग पर दिखाई देते हैं। इसके जो भूतल की दीवारें हैं उससे गोमती नदी के तट पर यह स्थित है। गोमती नदी का पानी टकराता था, जिसके कारण गर्मी में भी यहाँ पर शीतल वातावरण बिल्कुल बना रहता था। Awadh की बेगमें जो होती थी उनका यह निवास स्थान हुआ करता था। आगे अगर हम बात करें तो जब नवाब का राज्यारोहण हुआ, उस राज्यारोहण के बाद जो छत्र था उस छत्र को इन्होंने इस महल पर भी उसी तर्ज पर एक छत्र लगवाया था। ये आप देख सकते हैं, सोने का भी एक छत्र इसमें है, दिखाई देता है। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का यह गढ़ हुआ करता था। यहाँ से विरोधी गतिविधियां संग्राम की जारी होती थी, क्रांतिकारी लोग यहाँ इकट्ठे होते थे, इस लिहाज से भी यह महत्वपूर्ण है। एक महत्वपूर्ण स्वतंत्रता संग्राम का गवाह बनती है, इस लिहाज से भी इसकी महत्ता है। जब अंग्रेजों ने इस पर कब्जा कर लिया तो उन्होंने यहाँ पर कब्जा करने के बाद यूएस क्लब बना दिया। यूएस क्लब के रूप में भी कुछ दिन यह उसकी गवाही देता रहा। बाद में अगर बात करें तो आजादी के बाद पूरी कोठी सरकार के अधीन आ जाती है और वहां पर सरकार अपनी एक इमारत बनवाती है, वहां पर सरकारी एक हम कह सकते हैं कि चिकित्सकीय संस्थान चलता है। ऐसा माना जाता है कि महल जो है शाही शाही परिवारों की जो महिलाएं थीं उनके उपयोग के लिए था और यहाँ पर भूमिगत सुरंगें जो बनाई गई थी वो भूमिगत सुरंगें कुल मिलाकर 27 अन्य महलों से कनेक्ट होती थी। इस लिहाज से भी ये काफी महत्वपूर्ण है। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय, उस क्रांति, उस संग्राम के समय, स्वतंत्रता संघर्ष के समय हम कहें कि यह परिसर क्षतिग्रस्त हो गया, इसको नष्ट किया गया और अंग्रेजों ने न सिर्फ इस बिल्डिंग को नष्ट किया बल्कि यहाँ से पर्दे और यहाँ की अन्य फर्नीचर भी उठा ले गए। आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति रही होगी, वो चीजें कितनी बहुमूल्य रही होंगी। इसके अलावा इसमें एक सोने का छत्र भी है, उसको देखा जा सकता है। साथ ही इस परिसर में बड़ी और छोटी छतर मंजिलें, क्लाउड मार्टिन द्वारा निर्मित जो कोठी है, इसके अलावा लाल बालादरी, गुलिस्तान एरम और दर्शन विलास, ये सब कुछ अन्य इमारतें भी इस परिसर में सम्मिलित हैं। यहाँ पर बागीचों का भी काफी सुंदर प्रयोग किया गया है। बात अगर इसके वास्तुकलात्मक पक्ष पर करें तो वास्तुकला के लिहाज से आप देखेंगे chhatar manzil जो है यहाँ पर एक उत्कृष्ट वास्तुकला शिल्प का उदाहरण प्रस्तुत करती है। और यहाँ पर इटली अर्थात इतालवी और फ्रांसीसी, ये दोनों शैलियों की छाप हमको मुगल शैली के साथ मिश्रित होते हुए दिखाई पड़ती है। यहाँ पर यूरोपीय और इंडो इस्लामिक शैलियों का प्रभाव सहज मिश्रण दिखाई देता है, बहुत अच्छे से उसका प्रयोग किया गया है। इसके निचले भाग में विशेष रूप से यूरोपीय वास्तुशिल्प का प्रयोग किया गया है और उसके तत्व इसके निचले हिस्से में प्रदर्शित होते हैं। लेकिन ऊपर की अगर बात करें तो ऊपर यहाँ पर मेहराब और जो गुंबद है वो कहीं ना कहीं जो मुगल वास्तुकला है या इस्लामिक वास्तुकला है उसका प्रदर्शन करते हैं। और यहाँ पर कुछ विस्तृत पुष्प रूपांकन भी दिखाई देते हैं, फूलों की आकृति भी बनी है। ऊपर आप देखेंगे तो वहां पर मीनारें जो हैं, जाली की जो संरचना है, ये सारी संरचना इस्लामिक विशेषताएं हैं और इस्लामिक और यूरोपीय दोनों विशेषताओं का जो सम्मिश्रण है वो इसकी खूबसूरती को बढ़ाता है, इसकी वास्तुकला की भव्यता को दर्शाता है, इसको एक जीवंत और पोषित विरासत के रूप में प्रस्तुत करता है। यहाँ पर जो मटेरियल इस्तेमाल हुआ है वो बलुआ पत्थर हुआ है, बलुआ पत्थर से निर्माण हुआ है और मेहराब और सजावटी सौंदर्यीकरण से सजी इसकी अगर मंजिलों की बात करें तो कुल मिलाकर पांच मंजिलें हैं, लेकिन तीन मंजिलें इसकी जो हैं वो सजावट युक्त हैं और दो मंजिलें भूमिगत हैं, ऐसा कहा जाता है। इसमें विशाल हाल, राजसी कमरे, आश्चर्यजनक आंगन, ये सब चीजें हैं। और राजा जो थे वो खगोल विज्ञान को इतना प्रेम करते थे कि खगोल विज्ञान के उनके प्रेम को देखा जा सकता है इस इमारत में। उन्होंने इंग्लैंड से दो दूरबीनें मंगाई और chhatar manzil की छत पर उनको लगवा दिया। तो ये इनका प्रेम दिखाता है खगोल विज्ञान के प्रति। साथ ही यहाँ पर जो क्यारियां हैं वो बहुत सुसज्जित थी। गुलिस्तान एरम अर्थात गार्डन ऑफ पैराडाइज की संज्ञा उसको दी गई, उसको कहा गया। और Awadh के राजाओं का आधिकारिक महल ये बना रहा। आप बात करें तो वाजिद अली शाह ने अठारह के आसपास कैसर बाग, lucknow में ही एक दूसरी जगह है कैसर बाग, वहां पर जब अपना महल शिफ्ट किया, स्थानांतरित किया, तब ये फिर से वो आधिकारिक महल नहीं रह गया कैसर बाग शिफ्ट होने के पश्चात। बाद में आजादी के बाद हम बात करें तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान सीडीआरआई यहाँ पर काफी समय तक संचालित होता रहा, उसका कार्यालय था संस्थान का। और बाद में प्रतिष्ठित संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र की मांग की जाती है। फिलहाल अब सीडीआरआई यहाँ पर नहीं है, उसकी बिल्डिंग अलग बनाई जा चुकी है, लेकिन इसको बार बार मांग की जाती रही कि इसकी इमारतों के संरक्षण के लिहाज से, हालांकि काफी संरक्षित किया गया, काफी मरम्मत की गई, इसको एक संग्रहालय और सांस्कृतिक केंद्र में तब्दील कर दिया जाए। अंत में आते हैं अभ्यास प्रश्न की तरफ, हमारी परिपाटी है और अभ्यास प्रश्न का जवाब आप देंगे, इससे पता चलेगा आपने कितने बढ़िया ढंग से इस संदर्भ को समझा है। chhatar manzil का संबंध निम्न में से Awadh के किस नवाब से है? आपके ऑप्शन है सफदरजंग, शुजाउद्दौला, आसफुद्दौला, सादत अली खान। उम्मीद है आपको संदर्भ समझ में आया होगा, उपयोगी होगा आपके लिए। लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। धन्यवाद।